हम देखे तो फॉर्स सेमिस्टर ने लिखा है रूपीज फाइवनिट पर बान तो गए सिक्स मंद्स की देखे तो थी ताउजन रूपीज निकल के आता है पर आज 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 यम कवर कर लेते हैं फटाफ़ अपने सारे गौवर्म्न को जाने तो बनाने का कुछ फाइदा नहीं है पर आप अगर रिक्वस्ट करेंगे तो शोलियम बना देंगे पर आज हम कवर कर लेते हैं फटा फट आपने सारे government colleges तो चलिए आज बात करते हैं JCETTB के बारे में काफी short में और काफी अच्छे से मैं आपको इसकी review देने की कोशिश करूँगा मैंने basically सारे data उनके website और उनके WPJE से ली गई हैं मतलब मैं कोई अपनी review नहीं दूँगा यहां पर last में सिर्फ मेरा slide आएगा जहां पर मैं कहूँगा कि मुझे कैसा लगता है यह depend कर सकता है percent to percent तो guys चलिए सबसे शुरुवात करते हैं शुरुवात करते हैं हम लोग सबसे पहले इनके website को देखेंगे इसके बहुती ओके लेवल की अच्छी campus है तो चलिए गाई सबसे पहले इनके data को देखते हैं data में कहते हैं कि इन वह टेक्स्टाइल टेक्नालोजी में इस बीटेक ही नहीं इनके बीटेक भी ओफर करते हैं बीटेक में 60 seats रखते हैं जो maximum seat है किसी भी department का यहां पर और गाई सबसे अच्छी बात यह कि computer science में 44 seats रखी है जो काफी बढ़ चुकी है पहले से और mechanical में 30 और electrical में 30 seats ओफर कर रही है और गाई सबसे अच्छी बात क्या है faculty member की ratio देखें तो computer science में सबसे ज़्यादा है पर अगर textile technology बात करें इनकी code department है बहुत सालों से चाहिए तो वह भी काफी कम दिया है इन्होंने तो यह एक factor negative factor दिखता है और गाई सबसे अच्छी बात हम यहां पर देखें तो यहां पर computing centers भी अच्छे हैं और अगर बात करें तो guys girls की hostel नहीं दी गई है number of seats in girls hostel है zero तो यह मुझे लगा बहुत ही uncommon और girls common room है boys common room है सबसे जारा important चीज गवर्मेंट कॉलेज को जो कास मना था यहां पर हम देखें तो फॉर्स समिस्टर रूपीज निकल के आता है और यहां पर यह भी दिया है कि NB के तरफ से यहां पर एक notice है कि computer science engineering में 1000 rupees per month extra charges लगी तो यह एक अच्छी बात है तो अच्छा एक मतलब कितना होगे 4000 रुपय होगे उतना ज्यादा नहीं पढ़ता अगर टीए डॉली में पढ़ते हो तो क्या दोगे तो exactly guys अगर आपको टीए डॉली सीट नहीं बनती तो basically you can go for this college because बहुत ही कम है अगर हम बात करें का इस placement record की तो placement record is a great factor at this college बहुत ही पर मैं अगर देखू सेरंपूर को और बैरंपूर को सेरंपूर का इससे ज़्यादा अच्छा है पर इसकी cut-off इसकी cut-off high है पता नहीं क्यों ऐसा होता है पर इस trends पर बहुत matter करता है सब चीज है पर यहां पर अगर हम बात करते हैं थर्टी सेवन पॉरसें थर्टी सेवन पॉरसें थर्टी सेवन पॉरसें थर्टी सेवन पॉर्टी परसें तो बहुत ही कम है इन अंदाजा लगाना बहुत ही मुश्किल है पर चार साल बात कुछ भी सिनेडियोज हो सकते हैं अगर बात करें सबसे गंदी चीज जो मुझे यहां लगी आपर से निकल के आता है कि यह पर बनी थी पहले एक स्कूल थी बाद में यह इमर्जिंग गुट इंजिनर निंग कॉलेज इन दे कंट्री बन चुके है और बहुत सारे चीज़ें दी गई है जैसे कि टेक्स्टाइल टेक्नोलज में पोस्ट गैजुएट ऑफर की जाते हैं जैसे कि मैंने आपको बता ए हम पस एक बहुत बड़ा अट्रैक्शन होगा इस कॉलेज के लिए what I always want to mention in the video that is all about the domicile requirement because the domicile requirement for the 2020 के notice में दिया है कि any seat in a government-aided engineering technology and pharmacy colleges में अगर आपको जाना है तो you need to be a domicile candidate so आपकी पास अगर domicile certificate होगा आपने submit किया है तो basically you can get into this college let's guys get into the cut-offs and the 2019 cut-offs is what we will discuss at the first okay so चलिए गाइस यहां पर बात करते हैं यह adolescent के तरफ से cut-off दी गई है अब actually guys मैंने इसे official website के साथ matching की है तो यह truth है मतलब यह actually cut-off है तो यहां पर guys सबसे अच्छी बात हम देखें तो computer science engineering की यहां पर जो rank किनोंने common rank मतलब general rank पर जो बच्चे को गया है वो है 8000 के बच्चे में अगर चाहें तो चले जाते हैं अब guys बहुत सारे YouTube चानल पर मुझसे comment आ रहा था कि guys मेरे को OBC seat ने दिख रहा तो basically guys अगर आप OBCC candidate हो automatically आप OBCC seat के लिए चले जाते हो general को छोड़कर उनके लिए specially आपके लिए कुछ नहीं देखता है अब guys यह computer science की बात करतों guys यहां पर 8,000 मतलब 9,000 की करीब बच्चे चले गए थे 2019 में पर 2019 was a bigger trend तो 2018 के साफ तो 13,000 तो I think 13,000-12,000 की करीब जा सकता है computer science because computer science का हमेशा यह trend रहा है mechanical की बात करतों guys यहां पर 12,000 लिखा है पर I especially think यह 15 तक जा सकते हो आप और यहां पर बात करते टेक्स्टाइल टेक्नोलजी की तो यहां पंदरा दी गई है तो electrical और computer पे कुछ ज़्यादा difference रहा नहीं और अगर हम बात करें OBC, OBC, SC candidate की तो SC candidate की बहुत ही advantage है कि 20,000 तक rank है तो you will get computer science in this college this is a good well chances है, TFW की बात करें तो guys 6,000, 10,000 के करीब आप समझ सकते हो यहां पर जितने भी ranks दी गई है अगर 3000 आप प्लस कर दो तो बहुत यह चाह रहेगा and I specially recommend you अगर आप college को जाना साथ हो TFW है तो TFW देने के बादी general seat दे दो क्यों कि guys ज्यादा फीस का कुछ difference होगा नहीं और आप बहुत ही enjoy कर पाऊगे यह college so let's guys get into 2018 cut-offs so guys यहां पर काफी interesting cut-offs आपको देखने मिलेंगे तो computer science is going up to 14,000 which is very interesting and guys यहां पर आप जा सकते हो so basically guys difference ही कुछ ने निकल के आ रहा है दोनों में तो यह बहुत ही अच्छी बात है और यहां पर हम देखे तो क्या इस mechanical की तो 14,000 और textile technology की 20,000 तक जा रही है तो जैसे कि मैंने आपको बताया था वैसा ही कुछ है या cut-offs पर सबसे अच्छी बात क्या है इस CST candidates के लिए कि आप 25,000 तक अप्लाई कर सकते हो बहुत ही अच्छी बात है और textile technology आपको 50,000 तक मिलेगी अब believe me or not but guys textile technology की college है तो textile technology में अच्छे companies इनकी बहुत इच्छी पकड़ होगी इनमे और ST candidates की बात कर तो guys हमेशा आप 40,000 तक अप्लाई कर सकते हो और TFW candidates के लिए 10,000 is something which is mandatory but guys textile technology लोगे तो 15-20,000 तक मिले TFW हुआ, I don't mean TFW rank but I mean TFW, my general ranker पर TFW candidate, so basically you can get into here और सबसे अच्छी बात है guys यहाँ पर OBCB, OBCA के लिए भी seats इस साल रखी गई है पर last years क्या होते थे पहले की seats change कर दी रहते थे general seat में पर guys अभी से notice आ गया है कारे में लगी है, वो है इनकी fee structure but I think the placement needs a lot of improvement in this college and जैसे branches है वैसे अच्छी placements भी होती है तो आपको कैसा लगा यह college की review तो आप मैंने जरूर comment section पर बताओ और बहुत इस अलग students की helpful मैंने बहुत ज्यादा help होगा अगर आप इस college से belong करते हो तो आप surely अपने reviews पका लिखना नीचे तो guys वीडियो को करना शियो लाइक और चानल को करना subscribe वह तक नहीं किया तो और what is the more important that is guys वीडियो को share करना क्योंकि share करने से ही दुनिया में यह सारी चीज़े पहुंचेंगी और उनको actual knowledge मिलेगा तो चलिए guys तब तक मिलते हैं नेक्स वीडियो में जहां पर हम सेरंपूर college की बात करेंगे